e shram card को लेकर फिर से एक नई अपडेट आ गई है। जैसा कि आप इस वीडियो को अगर 1 जनवरी से पहले देख रहे हैं तो इनमें क्या-क्या सुधार करना होगा, तो कोरोना की तीसरी लहर की आशंका जताते हुए सरकार ने जो फैसला लिया है उसको लेकर आपको क्या-क्या इसमें सुधार करना होगा उसके बारे में आपको पूरा जानकारी मिलेगा। और क्या-क्या कुछ e shram card में अपडेट्स करने होंगे, अगर आपका पैसा नहीं आ रहा है तो आपको क्या-क्या अपडेट्स करने होंगे, इस वीडियो में बने रहिए, पूरा एंड में तक आपको पूरा प्रोसेस पता चल जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि जिनका e shram card बना है, संगठित क्षेत्र में मजदूरी काम करते हैं और बिल्कुल भी गरीब परिवार के हैं, तो रोजाना दिहाड़ी करते हैं, उन सभी भाई श्रम कार्ड मजदूरों को श्रम कार्ड के एक एक हज़ार रुपये जनवरी से उनके खाते में भेजे जाएंगे। इस बार e shram card के पैसे पाने के लिए आपको कुछ नियम का फॉलो करना होगा, कुछ नियम को मानना होगा, कुछ नियम के अनुसार चलना होगा। इसके बाद आपको पूरा पैसा मिल जाएगा, वो भी आपको बताया जाएगा। कुछ नियम बनाए गए हैं, वो भी आपको जानना जरूरी है। ये पैसे सिर्फ उन्हीं लोग के उन्हीं लोग को भेजे जाएंगे जिनके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं। ये पैसा उन्हीं खाते में जाएगा जो अपना अपडेट कर लेंगे, जो समय से पहले अपडेट कर लेंगे, जो सुधार करना है वो सुधार कर लेंगे। ये पैसा उन्हीं के खाते में जाएगा। जैसा कि हम आपको इस वीडियो में पूरा बताने वाले हैं, पूरा प्रोसेस। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये सभी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। e shram card धारकों की पहली किस्त कब मिलेगी और किस श्रम कार्ड को इस बार सभी सभी e shram card वालों को पैसे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, एक एक हज़ार रुपये उनकी लिस्ट कैसे देखें, या हज़ार पाँच सौ किसको मिलेंगे किसको नहीं मिलेंगे, अगली बार जिसे नहीं मिला उसको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, आपको पूरा जानकारी मिलेगा। क्या सभी राज्यों में e shram card के पैसे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, पूरा जानकारी आप सभी को बता दें कि कोरोना की तीसरी लहर आ गई है, पूरे देश में कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में ये मजदूर घर से बाहर निकलकर काम करने में बहुत दिक्कत होगा, कोरोना काल होने की संभावना बढ़ सकती है। सरकार कहना है कि कोरोना की तीसरी लहर से बचने के लिए देश के लोगों को अपना योगदान देना होगा। जो भी अपना योगदान हो सके आपको अपना योगदान देना होगा। सरकार आपके साथ खड़ी है, सरकार का कहना है कि आपके साथ वो खड़ी है। आपको जो भी और जो भी सरकार से बनेगा सभी देश भर में लोगों के लिए, देशवासियों के लिए मदद करेगी। फ्री राशन, तेल, चीनी, दाल, चना के साथ पैसे को भी सरकार मजदूरी की सहायता करेगी। मजदूरों का सहायता हर तरह से करेगी, हर संभव प्रयास करेगी सरकार। e shram card वालों को एक एक हज़ार रुपये की महीने हर महीने दिए जाएंगे। जैसे कि आप पहले भी सुने होंगे e shram card बनाए तो बहुत लोग को पैसे मिले, बहुत लोग कुछ गलती कर दिए जिनकी वजह से पैसे नहीं मिले। अगली बार जब भी e shram card के पैसे भेजे गए, e shram card मजदूरों को पैसे नहीं मिल पाए, उनके e shram card में बहुत सी गलतियां मिली जिसकी वजह से पैसे नहीं मिल पाए। लेकिन इस बार e shram card वालों को अगली बार गलती, इस तरह की गलती नहीं करनी है। अगर वो लोग अपना गलती को सुधार लेंगे, अगर वो इन बातों को ध्यान देते हैं तो उनके बैंक खाते में इस बार पैसे ज़रूर आएंगे।
जैसा कि क्या आपको सुधार करना है वो भी आपको वीडियो में मिलेगा। और इस बार इस बार कोई गलती मत करना, नहीं तो पैसे फिर अगली बार की तरफ फिर इस बार भी नहीं मिलेंगे। वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like, subscribe, share and comment जरूर करिएगा। अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेशन वालों के साथ, अपने जान पहचान वालों के साथ भी शेयर करिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है और सबके लिए फ़ायदेमंद है। ऐसा नहीं है कि वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, आप सभी को फ़ायदा होगा इस वीडियो से। जैसा कि आप देख सकते हैं e shram card वालों को कितने पैसे मिलेंगे। हाँ जी हाँ, बता देते हैं कि आपको एक एक हज़ार रुपये मिल सकते हैं हर महीने। और जो e shram card भरण पोषण योजना, और जो भाई अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया पहले वो अपना रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे, क्योंकि बहुत से भाई छूट गए होंगे, अगर उनका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो वो सी एस सी सेंटर भी जाके या अपने खुद से सेल्फ रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसका वीडियो लिंक में मिल जाए, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्या इस बार सभी e shram card पैसे मिलेंगे? जी हाँ, लेकिन कुछ आपको अपडेट्स करने होंगे, कुछ अपडेट्स करने होंगे, पैसे मिलेंगे लेकिन कुछ अपडेट्स के बाद। और जो भाई बार बार हम कह रहे हैं, अगर जो भाई अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए e shram पोर्टल पे, वो जितने भी किसान भाई मजदूर हैं वो अपना e shram card पोर्टल पे करवा सकते हैं, सी एस सी सेंटर भी जा सकते हैं और सेल्फ रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, दोनों तरह से हो जाएगा। इसके बाद e shram card कब पैसे मिलेंगे? जी हाँ, जनवरी में ही पैसे मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। और क्योंकि अगले साल भी 16 जनवरी से पैसा मिलना स्टार्ट हो गया था, तो इस बार भी आपको पैसे मिलने जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। जैसा कि आप भी आप भी न्यूज़ सुने होंगे कि राशन कार्ड राशन फ्री हो गया है और एक साल के लिए आपको राशन फ्री मिलेगा। सरकार से जो संभव जो संभवतः जो सरकार से होगा वो सरकार हर किसान भाई को सहायता करेगी। और अब आपको बता दें कि e shram card में कुछ सुधार करना होगा। जी हाँ, लेकिन ये चार चीज़ें गलत होती हैं तो जल्दी सही करवा लें। जैसे कि आप देख सकते हैं कि क्या सुधार करवाना होगा। जी हम बता देते हैं आपको क्या-क्या सुधार करवाना होगा और आपको लाइव दिखाएंगे कि क्या-क्या सुधार करना है। वीडियो में एंड तक बने रहिए, वीडियो को बिना स्किप किए बिना बैक जाए आप पूरा वीडियो को वॉच करिएगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन नॉलेजेबल होगी। आपको बैंक अकाउंट नंबर, सबसे पहले बैंक अकाउंट नंबर को आपको अपडेट करना होगा। फिर अकाउंट में नाम, आपका जो आधार में नाम होगा वही बैंक अकाउंट में नाम होना चाहिए। और आप e shram card, bank account नाम और आधार नाम सेम होना चाहिए। आईएफएससी कोड ये भी बैंक अकाउंट में सेम और e shram card में सेम होना चाहिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आधार को बैंक से लिंक करें। सबसे पहले आपको आधार को बैंक से लिंक कर लेना होगा। अब इसके पहले आप एक ब्राउजर ओपन करिएगा, यहाँ पर आपको लिखना होगा e shram, e shram card लिख के सर्च कर देना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, चलिए e shram card डाल के आप सर्च कर लीजिएगा। जैसे आप सर्च करिएगा यहाँ पे आपको e shram का एक पोर्टल दिख जाएगा, e shram dot G O V dot in. आपको सिंपल इसी पे क्लिक कर देना है। इसके बाद सिंपल सा ऐसा कुछ इंटरफेस खुल के आएगा, आपको नीचे सिंपल नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर ऑन e shram, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करिए कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप साइट पे कर लेना है। जैसे आप डेस्कटॉप साइट पे करिएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं नीचे जाइएगा थोड़ा सा, नीचे जाने के बाद आप यहाँ पे यूएन नंबर, अपना यूएन नंबर जो e shram card का यूएन नंबर रहता है और डेट ऑफ बर्थ, इतना फिल कर देना है।
जैसा कि आप देख सकते हैं, यूएन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल कर लीजिएगा। फिल करने के बाद अब आप ये चलिए हम आपको फिल करके फिर आगे का प्रोसेस बताते हैं आपको क्या क्या अपडेट्स करनी है। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है। सभी किसान भाई, मजदूर भाई जितने हैं हमारे, सभी गरीब गरीब परिवार के लिए बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है। और इतना करने के बाद आपको नीचे डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन दे देगा। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के ऑप्शन पे आपको डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना। जिन भाई का आप अपडेट कर रहे हैं आपको उन्हीं का यूएन नंबर, उन्हीं का डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और नंबर आपके पास होना होना चाहिए क्योंकि ओटीपी आएगा एक। अगर आपको सीएससी सेंटर से जाकर अपडेट करवा रहे हैं मशीन से तो फिंगरप्रिंट से तो कोई दिक्कत नहीं है, और नहीं तो आपको ओटीपी का ज़रूरत पड़ेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, चलिए नंबर डाल के हम फिल हो जाते हैं। रजिस्टर होने के बाद आपको बताते हैं। जैसे आप नंबर कैप्चा कोड फिल करिएगा और जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही जनरेट ओटीपी पे क्लिक करिएगा, देख सकते हैं कि ओटीपी आ जाएगा। थोड़ा वेट करिएगा, ओटीपी आ जाएगा। जो आपके आधार में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आ जाएगा और ई श्रम कार्ड पोर्टल में भी रजिस्टर होना चाहिए नंबर। आपको रजिस्टर्ड हो गया। जैसे ही ओटीपी आ गया, ओटीपी आपको यहाँ पे फिल कर देना है। जैसा कि आप देख सकते हैं ओटीपी फिल कर दीजिएगा। ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, वैलिडेट। वैलिडेट पे क्लिक करिएगा, फिर कुछ आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जैसा कि आपका नाम पूरा आ जाएगा, डाउनलोड यूएन कार्ड और अपडेट। आपको सिंपल अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपको एक बात छूट गई थी, हम आपको यहाँ बता दें कि यहाँ पे एजुकेशनल, एजुकेशन एंड इनकम, पहले सबको पहले आपको इसको भी अपडेट कर लेना है। उस पर क्लिक करिएगा। जैसे ही क्लिक करिएगा इसके यहाँ पे आपको यस कर देना है। यस करने के बाद आपको यहाँ पे मंथली इनकम स्लैब आपको दिखाई दे रहा होगा। आपको यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट लगा देना है। अगर आप बनवाए हुए हैं तो इनकम सर्टिफिकेट लगाने के बाद चूज फाइल पे क्लिक करके अपडेट कर लीजिएगा। इसके बाद अपडेट पे क्लिक करिएगा और कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपको अब बैंक डिटेल में आना है। बैंक अकाउंट डिटेल को ओपन करिएगा, क्लिक करिएगा, आपको एक ऑप्शन खुल के आएगा, आपको do you want update, yes कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको वो बैंक अकाउंट डिटेल भरना है जो आधार में लिंक हो और आपका सेम नाम और आई एफ सी कोड पूरा सही सही यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe, share and comment जरूर करिएगा। Thank you for watching my video.